एक्सपर्ट्स का दावा है कि साल भयांकर ठंड पढ़ने वाली है लेकिस इस भयांकर ठंड से बचने के लिए हम आपको ऐसे ट्रिक्स बता रहे हैं जो एकदम कमाल के हैं जी हाँ ठंड के मौसम में बॉडी का तापमान सामान रहे इसके लिए ड्राइफ्रूट का सेवन करें गर्म हल्दी वाला दूद पिए पेट भर कर पॉस्टिक आहार ले सूप का सेवन करें इसमें प्रोटीन, पनीन, दूद, अनाज, आलू, ताजे, फल और हरी सबजियों का सेवन कीजे ठंड के दिनों में फैसनेबल कपरों की बजाए सही कपरों का चैन करें किसी भी तरह की ड्रेस के साथ इनर पहन कर स्फेटर या जैकेट पहनेंगे तो आपको अधिक आराम मिलेगा शर्माने की बजाए हाथ के मोजी और कानों पर स्कार भी जरूर लगाए इससे आपको ठंड से बहुत हट तक राहत मिलेगी नियमित रूप से व्यायाम करें एरोबिक्स, जिम, योग, प्रानायाम करें इससे आपकी बॉडी में खोन का सामाने रोटेशन जारी रहेगा बॉडी में आकरन पैदा नहीं होगी अनिता बॉडी कड़क होने लगती है ठंड में बॉडी में दर्द, घुटों में दर्द नहीं हो इसके लिए भी योग जरूरी है नमस्कार, स्वागत आप सभी का हमारा भारत में और आपके साथ मैं होता नहीं अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजे क्योंकि वीडियो आपके काफी काम की होने वाली है ठंड में सीजनल फल और सबजियो का सेवन जरूर करे ताकि आपकी इम्यूनिटी मजबूत होगी और आपको किसी तरह का फलून नहीं होगा एक्सपर्ट्स अक्सर सलाह देते हैं कि बदलते मौसम में सीजनल फूर का सेवन जरूर करना चाहिए रोज सुबा नियमित रूप से बासे मूँ गुनगुना गर्म पानी पीजे जिससे आपकी बॉडी की गंदगी भी बाहा निकल जाएगी और आपकी सुस्ते भी उड़ जाएगी सर्दी के दिनों में भी पैदल घूमने की आदत नहीं छोड़े इससे आपका रच संचार अच्छा रहेगा अगर आपके अपार्टमेंट में लिफ्ट है तो भी सीडियो का प्रियोग करे इससे आपकी एक्सिसाइस भी होगी और बॉडी में गर्माहट भी बनी रहेगी वही सामाने वॉक से अधिक तेच चलने पर आपकी बॉडी गर्म हो जाती है कमरे का तापमान सामाने रखे अधिक गर्म होने पर आप घुटन महसूस करेंगे वहीं एसी चलाने पर आप बिमार भी हो सकते हैं इसलिए सामाने तापमान से आपको तरुताजा महसूस होगा ठंड के दिनों में कान, हाथ और पैरों को भी अच्छे से धक कर रखे क्योंकि पैर धके होने और कालों में हवा जाने अधिक ठंड लगती है ऐसी तरीन तापरों को देखने के लिए आप जुरे रहे हमारा भारत के साथ